नमस्कार दोस्तों, welcome back to civil outlook. तो आज हम करने वाले हैं theodolite traverse और टैकोमेट्री के top 25 most expected question upsssc JE exam के लिए। ये हमारा questionseconcept सीरीज का आपका तीसरा लेक्चर है। अगर वीडियो ज़्यादा लेंदी हो जाती है तो हम इसको दो पार्ट्स में भी डिवाइड कर देंगे, है ना, जिस तरह हम लोगों ने चेन सर्वे का किया। और जो लोग upsssc JE के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए खासकर ये सीरीज डिजाइन करी गई है जिससे क्वेश्चन से कॉन्सेप्ट को हम लोग समझ सकें। और जो बच्चे upsssc के अलावा SSC JE, DFCCIL जैसे जेई लेवल एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये सीरीज बहुत हेल्प करेगी। और खासकर upsssc JE वाले बच्चों को तो ये सीरीज ज्वाइन करनी चाहिए। तो चलिए बढ़ते हैं वन बाय वन क्वेश्चन की ओर। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है, the reduce bearing of a line is 10 metre. देखिए आपको करना क्या है, जैसे अगर मैं 25 क्वेश्चन कर रहा हूँ इस वीडियो में, अगर मैं इस वीडियो को डिवाइड भी कर देता हूँ दो पार्ट्स में, तो जितने क्वेश्चन वीडियो में कराएँ, मान लो 10 क्वेश्चन कराएँ और 10 में से कितने आपने राइट आंसर दिए हैं वो स्कोर भी आप कमेंट में लिखा करो कि सर मैंने 10 क्वेश्चन में से 8 या 9 राइट आंसर दिए हैं, तो 10 डिवाइड बाय 9 ऐसे लिखा करो, तो मुझको पता चले आपका स्कोर है क्या और मुझे कितना आप लोगों के लिए इम्प्रोवाइजेशन करना है, है ना। तो ये स्कोर भी लिखना इंपॉर्टेंट आप लोगों का। अगर स्कोर नहीं लिखोगे तो मुझको पता नहीं चलेगा कि आप लोगों का जो लेवल है और लेवल ऑफ स्टडी वो कितना है, है ना। उसी के अकॉर्डिंग हम लोग और कॉन्सेप्ट को और डिटेल में डिस्कस करेंगे, है ना, जितना आपको नीड होगी। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं वन बाय वन क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, the reduce bearing of a 10 metre long line is north से 30 degree east, the departure of the line is. और यहाँ पे क्या कह रहा है कि हमको डिपार्चर पता करना है। डिपार्चर मैंने बताया था लैटिट्यूड और डिपार्चर दो चीज होती है। अगर मैं कोऑर्डिनेट ड्रॉ करूँ, ये मेरी नॉर्थ लाइन है, तो नॉर्थ से हमेशा प्रिज्मेटिक कंपास में, है ना, प्रिज्मेटिक कंपास में हम लोग क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर करते हैं। तो ये मेरी लाइन है, मान लो ओ ए, ओ ए लाइन है। अब इसका नॉर्थ साउथ पे जो प्रोजेक्शन बनेगा ये, इसको बोलते हैं हम लोग लैटिट्यूड। ओके, और जो ईस्ट वेस्ट पे प्रोजेक्शन बनेगा ये करके, इसको बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं अपना डिपार्चर, डिपार्चर। ओके, ये जो एंगल थीटा हमेशा नॉर्थ से नापा जाता है, इस बात को ध्यान रखना, थीटा हमेशा नॉर्थ से नापा जाता है, एंगल होता है। तो लैटिट्यूड हमारा क्या रहता है हमेशा एल, और ये रहेगा आपका उसके एंगल के साथ है, उसके साथ बन रहा है तो कॉस थीटा। वहीं मैं इसकी बात करूं डिपार्चर की, तो वो रहता है L sine theta. Confusion clear हो गया, लैटिट्यूड किस तरह निकाला जाता है, डिपार्चर किस तरह निकाला जाता है, तो ये बात आ गई अपनी। चलो ठीक है, तो यहाँ से अपने को निकालना क्या है, डिपार्चर ऑफ अ लाइन, यानी कि L cos theta, sorry L sine theta निकालना है, डिपार्चर निकालना है ना, तो एल साइन थीटा निकालना है, है ना। एल यानी length of a line, L sine theta, है ना, ये क्या अपना डिपार्चर कैपिटल डी शो करते हैं। तो एल कितना टेन मीटर, साइन थीटा यानी साइन थर्टी, क्योंकि ये नॉर्थ है ईस्ट है और इसी में दे रखा है ये, है ना, तो साइन थर्टी, तो टेन साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू, तो ये कितना आ गया अपना फाइव मीटर। तो आंसर क्या हो गया ऑप्शन नंबर डी। ओके, तो अगले क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। Which one of the following is carried out by two theodolite method. तो टू theodolite मेथड की बात करें तो टू theodolite मेथड की बात करें तो पहली बात ये क्या करता है, ये सेट करता है क्या, सिंपल कर, सिंपल कर। और ध्यान रखना इसमें हम लोग सिर्फ एंगुलर मेजरमेंट लेते हैं। एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि इसमें लीनियर मेजरमेंट ली जाती है, नहीं, इसमें सिर्फ एंगुलर मेजरमेंट ली जाती है। तो इसका आंसर क्या होगा, टू theodolite का सिंपल सर्कुलर कर्व रेंजिंग, यानी कि option number A is the right answer, है ना। तो इसका आंसर क्या हो गया, ए हो गया। चलो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, electronic theodolite of various ranges in which measured angle are displayed originally on a display board are based on which of the following. Electronic कहाँ दिख रहा है आपको, इसमें दिख रहा है नहीं, इसमें दिख रहा है नहीं, इलेक्ट्रो ऑप्टिकल टेक्नोलॉजी। तो इलेक्ट्रॉनिक से इलेक्ट्रो आप ऐसा कनेक्ट कर सकते हैं इसको आपस में क्वेश्चन को। तो इसका आंसर क्या ऑप्शन नंबर सी। वैसे तो याद रखना मैंने यहाँ पे तरीका बताया कि अगर नहीं पता तो इसका आंसर आप कैसे कनेक्ट करोगे, तो उसका आंसर ये है, है ना। तो इसका आंसर क्या हो गया, option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Consider the following statement. Statement दे रखे हैं उनको हमको देखना है। Error eliminated by taking both face observation are. देखिए अब इसके लिए आपको क्या है, जो फंडामेंटल एक्सेस है उनका नॉलेज होना चाहिए, अगर नहीं है तो बोल देना मैं बता दूंगा। एक होती है हमारी ये क्या होती है ऐसे करके, इसको होते हैं लाइन ऑफ कॉलिमेशन या फिर लाइन ऑफ साइट। एक होती है ये एक्सेस, ये होती है वर्टिकल एक्सेस, एक होती है हॉरिजॉन्टल एक्सेस, है ना, या फिर ट्रांसवर्स एक्सेस भी बोलते हैं इसको, है ना। वर्टिकल एक्सेस को एजीमथ एक्सेस भी बोलते हैं, azimuth axis A A okay. तो इस पॉइंट पे बात होती है बोथ फेस रीडिंग इनको एलिमिनेट करता है, है ना। तीनों जो लाइंस है वो आपस में परपेंडिकुलर है, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो बोथ फेस रीडिंग हाँ यहाँ काम आता है। तो ऑप्शन को देखते हैं one by one. Those axis not being, यानी horizontal axis not being perpendicular to the vertical axis. हाँ, जब हॉरिजॉन्टल एक्सिस जो होती है अपनी वर्टिकल एक्सिस के परपेंडिकुलर नहीं होती तब ये काम आता है, सही बात है। अगला बोल रहा है non parallelism of the axis of telescope, जो टेलीस्कोप की लाइन ऑफ कॉलिमिनेशन है एंड लाइन ऑफ साइट, है ना, लाइन ऑफ एक्सिस या फिर लाइन ऑफ साइट की बात करते हैं तो अप्रॉक्स एक ही होती है, लेकिन लाइन ऑफ टेलीस्कोप और लाइन ऑफ कॉलिमिनेशन के पैरेलल नहीं है, यानी कि ये इनसे 90 डिग्री नहीं बना रहा है, इसका मतलब, इसका मतलब ये है, तो इसके लिए भी काम आता है, सही है बात। तीसरा देखते हैं इम्परफेक्ट एडजस्टमेंट। तो एडजस्टमेंट से कोई मतलब नहीं है, इन तीनों लाइन से मतलब है, है ना। और वर्नियर, अ, सर्कल स्केल विच, हाँ तो वो पूछ रहा है, तो ये वाला तीसरा गलत है। और question which of the following statement correct, कौन सा करेक्ट है, करेक्ट पूछ रहा है, तो वन एंड टू करेक्ट है। वन एंड टू किसमें, ऑप्शन नंबर बी में, तो option number B is the right answer. अपने को देखना है पहले कि क्या पूछ रहा है। अगर आप लोगों को फंडामेंटल एक्सेस जो कि बहुत बड़ा पोर्शन है नहीं आता तो आप कमेंट में बोल देना, मैं इसका थ्री डी डायग्राम आपको शो करके दिखा दूंगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। In a transit theodolite, transit theodolite की बात करते हैं, error due to eccentricity of a vernier is eliminated by. देखिए इसका तरीका बता रहा हूँ, जब भी इसेंट्रिसिटी के साथ कारण एरर की बात करें तो वो हम लोग एलिमिनेट करते हैं किससे, by taking both vernier reading. Confusion कहाँ होता है, बोथ फेस रीडिंग और बोथ वर्नियर रीडिंग में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसेंट्रिसिटी की बात जब भी आएगी तो वहाँ बोथ वर्नियर रीडिंग की बात आएगी और उन दोनों के बीच में जो एंगल होना चाहिए जीरो और एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल होना चाहिए। तो, अ, दोनों वर्नियर के बीच में जो, अ, डिफरेंस होना चाहिए रीडिंग्स का, वो कुल मिला के एक सौ अस्सी डिग्री होना चाहिए। मेरे कहने का मतलब यहाँ पे ये है। अगर आपको कहीं भी theodolite का टर्म दिख जाए और वहाँ पे इसेंट्रिसिटी की एरर की बात कर दी जाए तो उसको एलिमिनेट करते हैं by taking both vernier reading. तो इसमें आंसर क्या होगा, बोथ वर्नियर रीडिंग, है ना। या राइट एंड लेफ्ट फेस भी दे रखा, लेकिन ये ऑप्शन में नहीं है। Right and left face use करते हैं हम लोग फंडामेंटल जो तीन एक्सेस है अपनी, अपनी, अ, line of collimation, horizontal axis या वर्टिकल एक्सेस, इन तीनों के लिए। ओके, तो इसका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए। ओके, अब बात करते हैं in a transit theodolite any incidental error due to eccentricity of vernier is primarily counterattacked by. अब वही बात आ गई कि, अ, theodolite की बात कर रहा है और theodolite में भी, अ, एरर की बात कर रहा है, वो भी इसेंट्रिसिटी के कारण। कीवर्ड पकड़ना आप लोगों को, है ना, कीवर्ड पकड़ना है, तभी मैंने दूसरा क्वेश्चन भी यही रखा है, इसेंट्रिसिटी के कारण। तो, अ, कैसे काउंटरेक्ट करते हैं, यानी कि कैसे एलिमिनेट करते हैं उसको, तो by taking both vernier reading answer में है, यहाँ बोथ फेस रीडिंग भी होगा, है ना, right and, uh, right, both right swing taking right and left face reading, ये बोथ फेस रीडिंग हो गई। तो आंसर में क्या है, option number A, both face reading. इसी वजह से ये क्वेश्चन यहाँ पे मैंने रखा है जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। For minor adjustment, minor adjustment की बात कर रहा है, है ना, of a horizontal angle measured using a theodolite, horizontal angle की बात कर रहा है, the tangential screw is adjusted after both the plates are clamped, unclamped, यानी कि अनक्लैम्प्ड का मतलब वो मूव कर सकती हैं। देखिए theodolite अगर आप लोगों ने करा हो प्रैक्टिकल, तो जो, अ, मेन स्क्रू होते हैं मेन स्क्रू होते हैं उन प्लेट्स को पहले तो क्लैम्प कर देते हैं हम लोग। क्लैम्प के बाद हम लोग टेंजेंशियल स्क्रू का यूज करते हैं। तो अनक्लैम्प तो होगा नहीं, both the plates are unclamped, नहीं क्लैम्प्ड होती है। The lower plate is clamped ना, ऐसा नहीं होता कि एक क्लैम्प्ड होती है एक अनक्लैम्प्ड होती है, क्योंकि यहाँ पे अनक्लैम्प्ड बोला था ये भी नहीं होगा। The upper plate is clamped and the lower plate is unclamped, ऐसा नहीं होता। दोनों प्लेट्स को हम लोग कस देते हैं, जिसको बोलते हैं क्लैम्प करना। तब उसके बाद फोकसिंग के लिए टेंजेंशियल स्क्रू या फिर इसको फोकस स्क्रू बोलते हैं, उसका यूज करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो गया, option number D, both the plates are clamped, यानी कि उनको दोनों को फिक्स कर दिया जाता है, एक तरह से ये बोल सकते हैं हम लोग। तो आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी। उसी के बाद हम लोग प्रॉपर फोकस करते हैं अपने टारगेट को, है ना। अब अगला क्वेश्चन क्या है, टर्निंग ऑफ द टेलीस्कोप। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत एग्जाम में पूछा जा चुका है। Turning of the theodolite telescope in a vertical plane by 180 degree about the horizontal axis is known है। देखिए कंफ्यूजन बच्चों को होता है आपका आ, दोनों में, एक तो वर्टिकल प्लेन में, एक हॉरिजॉन्टल प्लेन में। जब वर्टिकल प्लेन में घूमता है, है मेरा वर्टिकल प्लेन की बात आती है तो वहां पे इसको बोलते हैं हम लोग ट्रांजिट, रिवर्सिंग, रिवर्स करते हैं, प्लंजिंग, ठीक है। अगर हॉरिजॉन्टल प्लेन में घूम रहा है, हॉरिजॉन्टल प्लेन में घूम रहा है 180 डिग्री घूमता है ना, तो उसको बोलते हैं स्विंगिंग। तो यहाँ कंफ्यूज नहीं करना, यहाँ किसकी बात कर रहा, वर्टिकल प्लेन की। ट्रांजिट है कहीं पे नहीं है, रिवर्सिंग है नहीं है, प्लंजिंग है, प्लंजिंग नहीं है, मतलब ट्रांजिट ही है, मैंने देखा नहीं, है ना। Option number C transit. Setting अंतर नहीं, कुछ मतलब नहीं है, सेंट्रिक इसका, बच्चे कंफ्यूज इन दोनों में होते हैं। अब कंफ्यूजन मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा। वर्टिकल प्लेन कीवर्ड आया, कीवर्ड पकड़ना सीखो तो ये तीन ऑप्शन देखना, हॉरिजॉन्टल प्लेन आया तो ये ये ऑप्शन देखना, है ना। आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। चलो अगले क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। The scale plate of a theodolite. देखिए दो प्लेट होती है अपनी, एक होती है अपर प्लेट, अपर प्लेट है ना, इसको वर्नियर प्लेट बोलते हैं, वर्नियर प्लेट। इसका लीस्ट काउंट कितना होता है मेरा भाई, इसका लीस्ट काउंट होता है ट्वेंटी सेकेंड, ध्यान रखना। theodolite का जो लीस्ट काउंट पूछा जाता है इसी को पूछा जाता है, तो ट्वेंटी सेकेंड याद रखना। एक होती है मेरी मेन प्लेट, जिसको लोअर प्लेट बोलते हैं, इसी को स्केल प्लेट बोलते हैं और इसी को हॉरिजॉन्टल प्लेट बोलते हैं। इसका लीस्ट काउंट कितना होता है, इसका होता है ट्वेंटी मिनट। इसी के बेसिस पे theodolite का साइज डिसाइड होता है कि साइज ऑफ theodolite ये बताता है इसका जो डाया होगा। तो scale of a plate theodolite is upper plate lower plate, तो ये होती मेरी लोअर प्लेट। आंसर ये ऑप्शन नंबर बी।
ओके, तो अगले क्वेश्चन को देखते हैं। The bubble tube parallel to the telescope of a theodolite should be more sensitive since its control. तो जो बबल ट्यूब है वो किसको कंट्रोल करता है मेरा, जो बबल ट्यूब है किसको कंट्रोल करता है, वो हॉरिजॉन्टल एक्सिस को कंट्रोल करता है, है ना, ध्यान रखना, हॉरिजॉन्टल एक्सिस को कंट्रोल करता है। तो इसका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The difference between the face left and face right, जिसको बोथ फेस रीडिंग बोलते हैं, observation of a theodolite is 3 prime, prime ये होगा, ये यहाँ पे 3 डिग्री होगा। ओके, द एरर इज, तो, अ, फेस लेफ्ट फेस राइट दोनों फेस लिया, दोनों एरर होगी, है ना। मान लो यहाँ से लिया तो यहाँ 1 डिग्री का एरर आया है, तो इधर लिया तो इधर भी 1 डिग्री का एरर आएगा। तो टोटल एरर क्या होता है, हम उसका एवरेज ले लेते हैं बोथ फेस रीडिंग में। तो यहाँ पे जो एरर होगी, एरर होगी क्योंकि ये 3 मेरे ख्याल से मिनट होगा, हाँ है ना, ये यहाँ पे 3 डिग्री नहीं होगा, ये 3 मिनट होगा यहाँ पे। ओके, इसको सही कर देते हैं हम लोग, टाइपिंग मिस्टेक है, 3 मिनट होगा। तो 3 मिनट का एवरेज लेते हैं जो एरर है उसका, डिवाइड बाय 2, है ना। तो ये इसको करेंगे तो ये कितना आएगा, इसको लिख सकते हैं हम लोग 1 मिनट प्लस आपका, अ, 60 सेकेंड, नहीं सॉरी 2 मिनट और 60 सेकेंड लिख सकते हैं। डिवाइड बाय 2 करेंगे तो आएगा 1 मिनट प्लस 30, अ, सेकेंड। तो आंसर क्या होगा, 1 मिनट 30 सेकेंड, यानी option number B is the right answer, है ना। बी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। An analytical lens is provided is, जो एनालिटिकल लेंस है, एनालिटिकल लेंस है वो कहाँ प्रोवाइड करते हैं, tachometer में हम लोग जानते हैं। और tachometer की बात करें तो एनालिटिकल लेंस कैसा होता है मेरा, प्लेनो कॉन्वेक्स होता है, है ना। और दूसरी बात लगता कहाँ है ये, ये ऑब्जेक्ट लेंस के और डायफ्राम के बीच में लगता है, है ना। और इस एनालिटिकल लेंस के लिए जो मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट है के आपका, उसकी वैल्यू 100 होती है। एडिटिव कांस्टेंट जिसको सी बोलते हैं उसकी वैल्यू 0 होती है। इंटरसेक्टिंग एंगल जिसको बीटा बोलते हैं हम लोग, वो होता है आपका 0.573 डिग्री। तो ये तीनों बातें इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। यहाँ से 100% क्वेश्चन आता है। पहला तो ये यहाँ से क्वेश्चन बनता है, दूसरा ये यहाँ से क्वेश्चन बनता है। बाय डिफॉल्ट जब भी tachometer की बात करते हैं तो यही लेंस हम लोग यूज़ करते हैं, यही लेंस यूज़ करते हैं, ध्यान रखना। तो वहाँ पे के की वैल्यू 100 रखेंगे, सी की वैल्यू 0 रखेंगे, और डी जानते हैं के एस प्लस सी होता है, तो के की वैल्यू 100 एस निकल के आती है। एस क्या है मेरा, इंटरसेप्ट होता है, कितना इंटरसेप्ट किया मैंने। और के क्या है मेरा, के मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट, इसकी वैल्यू एफ अपॉन आई होती है। सी क्या है, एडिटिव कांस्टेंट, इसकी वैल्यू मेरी एफ प्लस डी होती है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी एनालिटिकल लेंस के बारे में। तो इसका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी, tachometer, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है इससे। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं।
The bubble tube parallel to the telescope और theodolite should be more sensitive. ये तो रिपीट हो गया क्वेश्चन मेरे ख्याल से, है ना, आ, तो इसका आंसर हॉरिजॉन्टल एक्सिस ही है। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। The angle between prolongation of a preceding line and the forward line of a traverse is called as. ठीक है, अगर मेरी मैं बात करूँ, ये मेरी लाइन है, यहाँ से यहाँ से मैंने कोई लाइन ड्रॉ करी है, है ना, the angle between the prolongation line and the preceding line, prolongation line ये होगी मेरी, ये जा रही है, है ना। इस पॉइंट की बात करूं, यहाँ से मैंने, अ, एंगल बेरिंग ले ली अपनी, ये वाली, यहाँ से, यहाँ से बेरिंग ले ली ये वाली, तो ये मेरी होगी प्रीसीडिंग लाइन, है ना, और फॉरवर्ड लाइन मेरी ये होगी। तो इन दोनों के बीच में जो एंगल होता है कितना डिफ्लेक्ट हो गया उसको बोलते हैं डिफ्लेक्शन एंगल। तो आंसर क्या हो गया इसका, option number B, C, deflection angle. Okay, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये क्वेश्चंस रिपीट हो गए यहाँ पे, है ना, क्वेश्चंस रिपीट हो गए हैं, इसका आंसर भी, बी ही है। ओके, क्वेश्चंस बहुत रिपीट हो गए हैं, मैंने चेक नहीं किया शायद पीपीटी को, चलो कोई बात नहीं है, है ना। In a theodolite the line of collimation is, तो theodolite होती है लाइन ऑफ कॉलिमिनेशन जिसको बोलते हैं, और जिसी को कभी-कभी लाइन ऑफ साइट भी बोल देते हैं। तो वो क्या होती है, parallel to the axis of plate level, ऐसा नहीं होता, parallel to the vertical axis ना, परपेंडिकुलर होती है, perpendicular to the trunnion axis. Trunnion axis को ही हम लोग हॉरिजॉन्टल एक्सिस बोलते हैं और इसी को हम लोग ट्रांसवर्स एक्सिस बोलते हैं, ध्यान रखना। तो परपेंडिकुलर होती बात सही है, लेकिन यहाँ पैरेलल बोल रहा है तो ये तो गलत है। अभी देखा था मैंने, ये, आ, ये, ये वर्टिकल एक्सिस है, ये लाइन ऑफ कॉलिमिनेशन है या फिर लाइन ऑफ साइट है, ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस है या फिर ट्यूनियन एक्सिस है या फिर ट्रांसवर्स एक्सिस है, सभी एक ही है, है ना, इनका नाम यहाँ नाम रखना। तो तीनों आपस में परपेंडिकुलर होती है। तो लाइन ऑफ कॉलिमिनेशन किसी के परपेंडिकुलर होती है, वर्टिकल एक्सिस के और हॉरिजॉन्टल एक्सिस के। पैरेलल, पैरेलल तो कट है, ये तो वैसे ही कट है, ये भी कट हो गया। परपेंडिकुलर बच्चा किसकी बात कर रहा है, ट्यूनियन एक्सिस की, तो आंसर क्या है मेरा, सही है, तो option number C the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Which one is the correct sequence of temporary adjustment of theodolite. तो, तो theodolite में पहले हम लोग करते हैं सेंटरिंग, फिर लेवलिंग, फिर पैरेलैक्स को रिमूव कर दें। पैरेलैक्स को रिमूव कैसे करते हैं, आईपीस से और ऑब्जेक्ट लेंस से, दोनों से उसको रिमूव करते हैं। सेंटरिंग कहाँ दिख रहा है, सेंटरिंग यहाँ है, सेंटरिंग यहाँ है, सेंटरिंग एलिमिनेशन नहीं, सेंटरिंग सेटिंग गलत, सेटिंग सेंटरिंग लेवलिंग एलिमिनेशन, ये तीनों एक सीक्वेंस में आंसर हो गया सी, है ना। पहले सेटिंग करते हैं, लाके सेट करते हैं उसको, फिर सेंटरिंग करते हैं, है ना। डी को देखते हैं, लेवलिंग एलिमिनेशन पहले सेंटरिंग, आपस पीछे वो आगे पीछे तो गलत है, तो आंसर क्या हो गया ऑप्शन नंबर सी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following statement is correct when the theodolite is properly adjusted. तो वही तीनों एक्सेस आपको याद रखनी है, मेजर उन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं, और भी एक्सेस है लेकिन, अ, मेन तीन एक्सेस याद रख लो, काम बन जाएगा, है ना। फर्स्ट क्या कह रहा है, horizontal line pass through the centre of the horizontal circle, ना ये तो गलत है। Tangent of a plate bubble must be perpendicular to the horizontal axis, तो ये भी गलत है। Tangent of a plate bubble must be perpendicular to the vertical circle, तो इसका आंसर क्या हो गया, option number C is the right answer. Okay, चलो अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन भी रिपीट हो गया, इसका आंसर डिफ्लेक्शन एंगल है। ओके, क्वेश्चन कुछ रिपीट है इसमें, कोई बात नहीं। अगला क्वेश्चन है, which of the following instrument is used for centering theodolite in windy condition. Generally हम लोग किसका यूज करते हैं, जनरली हम लोग, आ, प्लम बॉब का यूज करते हैं। किसका, प्लम बॉब का, प्लम बॉब का, है ना। लेकिन विंड जब हवा चल रही है तो प्लम बॉब क्या ऐसे होता है, वो थोड़ा ऐसे हिलने लगता है, तो उस कंडीशन में हम लोग क्या यूज़ करते हैं, ऑप्टिकल प्लममेट। ये ऑलरेडी, आ, अपना theodolite में, आ, इंस्टॉल होता है, है ना, तो उसको हम लोग एक्सटर्नल से लगाना नहीं पड़ता, पहले से होता है, है ना। ऐसे यहाँ से हम लोग देखते हैं, ये वर्ट, ऐसे होता है फोर्टी फाइव पे, ये रेज आके यहाँ पे सेंटरिंग हो जाती है, यहाँ से हम लोग देखते हैं, यहाँ पर हमारी आँख होती है। आंसर क्या हो गया, ऑप्टिकल प्लममेट। कैसी कंडीशन में, विंड कंडीशन में। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं, calculate the additive and multiplying constant. Additive constant यानी सी की बात कर रहा है, मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट यानी आपका के की बात कर रहा है। ए फोकल लेंथ, फोकल लेंथ दे रखी है कितनी of the object glass two fifty M M. Steady intercept की बात कर रहा है यानी आई की बात कर रहा है कितना, two M M. And instance of instrument axis from the centre of the object is one ninety M M, यानी कि डी की बात कर रहा है वो वन नाइन्टी एम एम है। के क्या होता है, एफ अपन आई होता है, एफ कितना टू फिफ्टी, आई कितना टू एम एम है, तो कैंसिल हो जाएंगे, तो वन ट्वेंटी फाइव, अ, जो आपका वैल्यू बचेगा वो आएगा, है ना, one twenty five M M. Okay, तो वन ट्वेंटी फाइव दिखेगा आपको किसमें, अ, ऑप्शन नंबर डी में, है ना। और आपका एडिटिव कांस्टेंट की बात करें यानी कि, अ, सी की बात करें तो एफ प्लस डी होता है, एफ कितना टू फिफ्टी, डी कितना वन नाइन्टी, तो यहाँ पे ये आएगा जीरो नौ पाँच चार एक चार, यानी फोर फोर जीरो और वन ट्वेंटी फाइव। पूछा क्या है, पहले क्या पूछा वो देखते हैं हम लोग। एडिटिव कांस्टेंट यानी सी की वैल्यू पहले पूछी, यानी फोर फोर जीरो जिसमें आएगा वो होगा, है ना, एडिटिव कांस्टेंट मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट। तो यहाँ पे सीक्वेंस में थोड़ा चेंजेस है, ये वाला जो होगा यहाँ पे वैल्यू होगी फोर फोर जीरो, है ना, यहाँ पे फोर फोर जीरो वैल्यू होनी चाहिए थी क्योंकि पहले एडिटिव कांस्टेंट पूछा है, तो यहाँ पे एडिटिव कांस्टेंट फोर फोर जीरो है, लेकिन यहाँ बाद में तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये तो वैल्यू मैच ही नहीं कर रही, तो यहाँ पे फोर फोर जीरो होगा ऑप्शन में, है ना। चलो, तो इसका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, the least count of a theodolite. तो लीस्ट काउंट ऑफ theodolite क्या बताएंगे आप लोग? ट्वेंटी सेकेंड। मैंने पहले बताया ट्वेंटी सेकेंड। आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर डी। इसमें डी है तो डी है ना, डी है तो डी ही है आंसर। ओके, अगला क्वेश्चन है, in a traverse surveying closing error means. जैसे मैंने सर्वे यहाँ से स्टार्ट किया, यहाँ पे आगे मैंने सोचा बंद हो जाएगा, लेकिन वो इतना रह गया, तो इतनी आ, मेरी एरर आ गई, इसको बोलते हैं एरर आता, क्लोजिंग करने में जो एरर आई है। तो, तो ऑप्शन ए देखते हैं, the error in closing of the traversing option B बोल रहा है the actual distance by which traverse fails to close. तो आंसर क्या हो गया यहाँ पे? ऑप्शन नंबर बी। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं, Bowditch rule is also term है। देखिए बॉन्डविच रूल का अगला नाम मैं बता दे रहा हूँ, बॉन्डविच जो रूल है अपना उसका नाम है कंपास रूल। चलो ये बात ठीक है, कंपास रूल अपने को पता है। <clears throat> लेकिन इसमें क्या है, जो एंगुलर मेजरमेंट है और लीनियर मेजरमेंट है वो बराबर एक्यूरेसी से लिए जाते हैं, एक पॉइंट इसका ये है। दूसरा है जो लीनियर मेजरमेंट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है अंडर रूट एल के, एल के लेंथ ऑफ अ लाइन है। लेकिन एंगुलर मेजरमेंट है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है अंडर रूट एल की, ये बात हो गई। और करेक्शन इन लैटिट्यूड क्या होता है बॉन्डिज में, length of a line upon summation of length, total length यानी कि इसको पेरीमीटर बोलते हैं, into algebraic sum of latitude. ये डिपार्चर में होता है length of a line upon summation of length into algebraic sum of departure. तो ये करेक्शन होते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। ऑब्जेक्टिव में ये लेंथ ऑफ अ लाइन है, लाइन की लेंथ है, वहाँ लैटिट्यूड डाल देता है, अंडर रूट में एल लिख देता है, जो कि गलत है, है ना, ये कंफ्यूजन करने वाला है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो गया? Option number B, compass rule. Okay, लेकिन एक ट्रांजिट रूल है, उसमें क्या एंगुलर जो मेजरमेंट है वो ज़्यादा एक्यूरेसी से लिए जाते हैं लीनियर मेजरमेंट से, ये ध्यान रखना आप लोग। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। In horizontal distance measurement, the basic formula for distance in stadia tachometer has an additive constant. An analytical lens is inserted in tachometer to make the additive constant zero. बात सही है। This lens is, तो उस एनालिटिकल लेंस का जो नाम है वो कैसा होता है? मैंने बताया वो प्लेनो कॉन्वेक्स होता है पहली बात तो। तो प्लेनो कॉन्वेक्स कहाँ दिख रहा है? ए बी ओ सी में दिख रहा है। कहाँ लगता है? Between object glass and diaphragm, हाँ इसी में लगता है। सी क्या बोला? डायफ्राम एंड आई पीस, ये गलत है। बच्चों को यहाँ तक नॉलेज रहती है, ये लेंस तो याद रहेगा, कहाँ पे लगता है ये पूरा नहीं होता, तो डायफ्राम और ऑब्जेक्ट लेंस के बीच में लगता है, ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, नोट्स में ऐड कर लेना इसको। तो इसका आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी। ओके, तो यहाँ पे ये लेक्चर कंप्लीट होता है। आई होप कि लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। क्या आपका स्कोर रहा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अगर लेक्चर अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करना, चैनल को subscribe करना, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then be happy, keep learning and don't forget keep smiling.